नमस्कार आज हम गवर्णर जनरल के परमुख पॉइंट को देखेंगे बंगाल के पर्थम गवर्णर रावर्ट कलाइव थे और बंगाल के अंतिम गवर्णर बारेन हेस्टिंगेस थे जिनका कार्जकल 1773 इसवी से 1785 इसवी में थे भारत में कमपनी के धीन पर्थम गवर्णर जनरल बारेन हेस्टिंगेस बने या कभी कभी बंगाल के पर्थम गवर्णर जनरल भी दे दिया जाता है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के पारित होने के बाद बंगाल के गवर्नर पद का नाम बदल कर बंगाल के गवर्नर जनरल रख दिया गया भारत में कमपनी के धीन अंतिम गवर्नर जनरल लौड बिलियम बेंटिक थे जिनका काजकाल 1828 इस्वी से 1835 इस्वी में था भारत के पर्थम गवर्नर जनरल लौड बिलियम बेंटिक थे चार्टर एक 1833 द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल का पद नाम पुना बदल कर भारत का गवर्नर जनरल कर दिया गया पहले बंगाल के गवर्नर जनरल का पद था अब उसे भारत का गवर्नर जनरल कर दिया गया भारत के अंतिम गवर्नर जनरल लौड कैनिंग थे जिनका काजकाल 1856-1862 तक था भारत के पहले 22 लौड कैनिंग बने भारत सरकार अधिनियम 1870 ठामन पारित हुआ जिसने भारत के ग भारत के अंतिम बाइसरा लाड मॉंट मेटन थे 1847 इसवी से 1948 इसवी तक भारत स्वतंत्र हुआ इन्हीं के सासनकाल में भारत के पर्थम भारतिय बाइसराय चक्रबर्ती राजा गोपालाचारी थे जिनका कार्जकाल इसवी से 1950 इसवी तक हुआ था आईए कुछ और देखते है पर मुख्त सासन बंगाल में द्वयद सासन की व्यवस्ता की रॉबर्ट कलाइब ने बंगाल में एक ही साथ दो सरकारे काम करती थी कंपनी की सरकार और की सरकार जिसे द्वाइद सासन कहा जाता था gateway सासन को समाप्त किया बारेन हेस्टिंगस ने महा भियोक चलाया गया था बारेन हेस्टिंगस के उपर इंग्लेंड में 1793 में बंगाल का अस्थाई बंदोबस्त लागू किया गया Lord Cornwallis के समय जिनका कार्जकाल था 1786 से 1793 में भारत में नागरिक सेवा का जनक भी Lord Cornwallis को कहा जाता है अस्थाई बंदोबस्त का योजना जौन सोर ने बनाई थी दो और योज बंदोबस्त है 1820 इस्वि में रयत बाड़ी टॉमस मुंरों ने किया था और 1822 इस्वि में महाल बाड़ी हौल्ट मैकेंजी ने शुरू किया था सहायक संदी परणाली शुरू किया था 1799 इस्वि में Lord Blexley के समय सबसे पहले हाइदराबाद के निजाम से सहायक संधी शुरू किया गया था स्वैंग को बंगाल का सेर्क कहा करता था लौड बिलेजली ने भारत में सहायक संधी परनाली का परियोग बिलेजली से पूरुप फ्रांसिस गवर्नर डुपले ने किया था सती पर्था का उन्मिनल 1829 सिस्विम हुआ लौड बिलियम बेंटिंग के समय इनका कार्जकाल था 1828 सिस्वि से 1835 सिस्वि तक ठागी पर्था का अंत भी कर्नल सलीन में की सहायता से इनी के सासनकाल में हुआ था लौड बिलियम बेंटिंग के सासनकाल में भारतिय प्रेस के मुक्तिदाता कहा जाता है चाल्स मेड कॉफ को ब्यपकत के सिद्धान्त या बिलाई नीती या हडप नीती या गोध नीशेद बूड डिस्पैच अथारा सो चोवन में और सोला प्रेला थारा सो तिर्पन में बंबय और ठाने को जोडने बाली पहली मीटर थी बिचाई गई थी लौड डलहोजी के सासनकाल में ब्यपकत के सिद्धान्त या बिलाई नीती या हडप नीती बूड डिस्पैच और रेलवे लाइन रेलवे लाइन का जनक भी ने कहा जाता है लौड डलहोजी को अथारा सो और तालिस इस्वी से अथारा सो चप किया लौड रिपन ने जिनका कार्जकाल अठारा सो अथारा सो चौरासीस भी में उठा इलवर्ट बील बिवाद भी लौड रिपन के ही समय हुआ था फ्लोरेस नाइट इंगल ने लौड रिपन को भारत का उधारक की संग्या दी थी और बंगाल बिभाजन 19 जुलाई 1905 म बंगाल बिवाजन आखिर में रद कर दिया गया लौड हर्डिंग दीतुय के समय जिनका कार्जकाल था 1910 से 1916 के समय थैंक यू प्लीज लाइक और सब्सक्राइब